Hello dear students, welcome to ATP Academy Guys, आज हम Electrostatics का Lecture No. 8 लेकर के आए हैं और इस Lecture में हम बात करेंगे कि Line Charge Distribution अगर है तो उसकी वज़े से Electric Field क्या होगी? ठीक है? Suppose, यहाँ पर आपको एक Line Charge गीवन है ठीक है? और Line Charge हम इस तरह से ले रहे हैं ठीक है? एक हमने Rod यहाँ पर ले ली है और इस पर Positive Charge Supposed Distribute है आप चाहें तो Negative Charge भी ले सकते हैं मैंने यहाँ पर Positive Charge Distribute कर दिया ठीक है? तो इस तरह से बच्चों मैंने Positive Charge यहाँ Distribute किया है और यह जो Charge है ठीक है? क्योंकि यह Charge Line में Distribute है इसलिए हम लिखेंगे Lambda कुलाम पर मीटर यानि कि पर मीटर मतलब अगर आप इस Rod का 1 मीटर लेते हो तो उसमें कितना Charge होगा? उसमें Lambda Charge होगा और यहाँ पर इसी Line पर अगर आप आगे चलते हैं तो यहाँ पर आपको एक Point Given है और इस Point पर हमें क्या Find करना है? Electric Field तो यह जो Point है Suppose जो Nearer End As Point से Suppose वो A Distance पर है और Rod का जो दूर वाला End है वो Suppose B Distance पर है तो यह हमने B Assume कर लिया और Charge Density क्या Given है? Lambda कुलाम पर मीटर अब हमें Find करना है कि Point P पर Electric Field क्या होगी? तो इससे Solve करने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे? सबसे पहले हम इस Rod में एक Element लेंगे ठीक है? देखे क्या तरीका इसको Solve करने का कि सबसे पहले आप यह Rod यहाँ पर लेंगे और आपको पता है कि Point P यहाँ पर कहीं है तो आप एक काम कर सकते हैं कि Point P से Distance X पर यह आप अपनी तरप से कोई भी Distance ले ले मैंने Point P से Distance X पर एक छोटा सा Element यहाँ पर कट कर लिया Element इतना छोटा होना चाहिए कि आप उसे Point Charge अजियूम कर सको तो बज़ों यहाँ पर जो इसकी Thickness है जो Length है इसकी वो Dx हो जाएगी क्योंकि X Distance पर आप Small Element लोगे तो उसकी Thickness कितनी होगी? Dx होगी तो अब हम क्या करेंगे इस Dx Element की वज़े से Point P पर Electric Field कलकुलेट करेंगे अब देखें यह जो Dx Element है इतना इसमें Charge कितना होगा? सबसे पहले में Lambda Charge है तो Dx Length में हो गया Lambda into Dx अब इस Charge की वज़े से हमें यहाँ पर Field Find करनी है तो आप जानते हैं क्योंकि यह Positive Charge है तो Field की Direction क्या होगी? Away from Positive Charge मैंने इसको यहाँ पर D E Assume कर लिया अब हम यहाँ पर D E लिख सकते हैं तो जो D E होगा वो कितना होगा? इस Point Charge की वज़े से यहाँ पर Electric Field आप लिख होगे K Small Charge DQ Divided by Distance कितनी है? X उसका Square कर देंगे अब हम K की Value यहाँ रख दें K कितना होता है? 1 upon 4 Pi Epsilon 0 DQ कितना है अपने पास? Lambda into Dx Divided by Distance यहाँ पर X है तो यह होगया X Square ठीक है? तो यह D E की Value आ गई अब क्योंकि हमें Total Electric Field Find करनी है Net Electric Field Find करनी है तो आपको करना क्या होगा? देखो आपने Element कहाँ पर लिया था? X Distance पर अब आप जानते हैं कि Rod Start कहां से हो रही है? Distance A से Rod कहां से Start हो रही है? Point P से Distance A पर Rod Start होती है और End कहां पर हो रही है? Distance B पर End हो रही है यानि कि अगर मैं A से लेके B तक के सभी Element कवर करूँ तो Net Electric Field मुझे क्या लिखनी चाहिए? Net Electric Field होगी Integration of DE ठीक है? Integration of DE और कहां से कहां तक Integrate करेंगे? बताइए यानि पहला Element आपको यहाँ पर मिलेगा और Last Element आपको यहाँ पर मिलेगा यानि X इकोल टू B तक इसको Integrate करना होगा अब देखें DE कितना था आपने पास? 1 upon 4 pi epsilon 0 यहाँ पर हो गया Lambda dx divided by x square और Limit आप यहाँ पर लिखेंगे x is equal to A 2x is equal to B अब इसमें जो भी common आपको दिख रहा है जो भी constant है वो integration के बाहर आ जाएगा तो Lambda upon 4 pi epsilon 0 यह तो integration के बाहर आ गया integration के अंदर क्या बचा? dx upon x square और Limit कहां से कहां होगी? x equal to A 2x is equal to B अब अब अच्वो हमें पता है कि 1 upon x square का जो integration होगा वो का minus 1 upon x तो आप इसको लिख सकते Lambda by 4 pi epsilon 0 minus sign बाहर कर ले और 1 upon x में limit लगा देंगे ठीक है? A to B अब limit का rule तो हमें पता ही है limit का rule क्या होता है? Upper limit minus lower limit तो यह अपने पास आजाएगा Lambda upon 4 pi epsilon 0 with minus sign और देखो यहाँ पर x की जगे upper limit रखोगे minus फिर x की जगे lower limit इस minus sign को अगर हम multiply कर दें अंदर तो जो net electric field अपने पास आएगी वो कितनी हो जाएगी? Lambda upon 4 pi epsilon 0 minus अंदर चला गया तो 1 upon A minus 1 upon B तो बच्चों आपने देखा किस तरीके से हमने net electric field find किया है और यह जो result है आप इसको direct भी याद रखें कि जो net electric field अपने पास आ रही है वो कितनी आ रही है Lambda upon 4 pi epsilon 0 bracket में क्या है? 1 upon A A यहाँ पर कौन से distance है? जो pass वाली distance है nearer end तक की distance क्या है? A minus 1 upon B B कहां तक की distance है? दूर वाले end तक की distance है? तो इस तरीके से हम net electric field find कर सकते हैं और यह result भी काफी important है तो आप इसको याद रखें अब बच्चों हम अपने अगले किस में आते हैं इसमें भी आपको देखो यहाँ पर एक linear charge given है ठीक है? finite length का एक linear charge है इस end के ठीक सामने एक point है जहाँ पर हमें field find करनी है यानि कि यह जो point P है वो कहां पर है एक end के ठीक सामने एक point है जहाँ पर हमें field find करनी है और यह जो rod है वो point P पर कितना angle subtend कर रही है? alpha angle subtend कर रही है ठीक है? तो आपको net field find करनी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखे सबसे पहला काम है आपको एक element select करना होगा तो यहाँ पर देखे यह तो rod हो गई और इस rod में positive charge uniformly distribute है और हमें field कहाँ पर find करनी है एक end के ठीक सामने find करनी है तो यह मैंने यहाँ पर point ले लिया P और यह distance कितनी है R अब element लेने का जो method है यहाँ पर वो इस तरह से है आप क्या करेंगे point P से ठीक है और यह जो R वाली line आपको दिख रही यहाँ से किसी angle पर एक element लेंगे तो suppose मैं यहाँ पर किसी angle theta पर मैं जाता हूँ और very small angle पर ठीक है आप यह देख सकते हैं यह angle यहाँ पर कितना है d theta ठीक है तो मैंने यहाँ पर क्या किया theta angle पर d theta का एक element ले लिया यह angle कितना है theta है और जो thickness है इसकी वो कितनी d theta तो यह वाला जो element आपको दिख रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक का ठीक है इस element की जो angular thickness है वो कितनी है d theta अब देखिए आपको करना ये है सबसे पहले तो charge point करना है कितना होगा इसके लिए आप एक काम करेंगे बच्चों ये वाली length कितनी होगी सबसे पहले इस पर काम करो ये length कितनी होगी suppose ये y है अगर मैं इसको y assume कर लूँ तो ये वाली जो थिकना से वो कितनी हो जाएगी dy हो जाएगी ठीक है वाई है तो ये dy होगा y पर dy जैसे theta के सामने y है तो d theta के सामने क्या होगा dy होगा first of all हम calculate करेंगे y कितना है तो y के लिए आप यह 10 theta यूज़ कर सकते हो जो 10 theta होता हो क्या होता है तो यहां से अगर मैं dy calculate करूँ तो dy कितना होगा r 10 theta का differentiation क्या होता है sec square theta d theta ठीक है वाई आपके पास आ रहा है r 10 theta तो dy कितना हो जाएगा r तो constant है और 10 theta का differentiation होगा sec square theta d theta तो हमने लिख लिए dy equal to r sec square theta d theta अब बच्चों जो dy का element है इसकी वज़े से यह देखो point p कितनी distance पर है तो यह वाली जो distance है आप इसे calculate कर लो आप थोड़ी देर के लिए z assume कर लो z निकालने के लिए हम क्या कर सकते है z find करने के लिए आप यहाँ पर cos theta use कर लो जो cos theta होगा क्या होगा r sec theta तो z की value भी आ गई ठीक है अब देखो अब अपने पास यहाँ पर क्या है अब मैं कह सकता हूँ कि अपने पास एक element है बहुत छोटा से element है ठीक है जिसकी length कितनी है dy है और यहाँ से कितनी distance पर point p है तो आप यह कहोगे यहाँ से जो point p है वो यहाँ पर कही है कितनी distance पर है z distance पर है ठीक है और यह वाला जो angle है यहाँ पर वो कितना है theta अब अब अच्छों क्या आप यह मुझे बता सकते हो कि charge कितना होगा इस पर तो आप यह जानते हो कि unit length में कितना charge है lambda तो dy length में कितना charge होगा lambda into dy यानि कि जो dq होगा वो होगा unit length में charge into length dy ठीक है यह तो dq मिल जाएगा अब आप क्या करें इस dq की वज़े से यहाँ पर electric field calculate करें तो आपको पता यह positive charge है तो positive charge की वज़े से जो field होगी वो कैसी होगी away from positive charge तो इसे मैं लिख लेता हूँ d e ठीक है यह तो होगया d e लेकिन अगर आप देखें तो यह जो d e है इसके आपको यहाँ पर दो components मिलेंगे क्योंकि यह वाला angle कितना हो जाएगा theta तो इस d e के दो component मिलेंगे पहला इस direction में आएगा जो की होगा d e cos theta और एक होगा wire के parallel direction में वो होगा d e sin theta तो इस तरह से आप component कर लें और बचों यहाँ पर मैं दो directions ले लेता हूँ यह वाली direction में x assume कर लेता हूँ यह वाली direction में y ले लेता हूँ ठीक है तो सबसे पहले मैं x direction में field लिखूंगा आप चाहें तो पहले d e की value calculate कर ले है न तो d e कितना होगा बताओ इस d q की वज़े से point p पर electric field क्या होगी k charge है d q divided by z square अब आप इसमें values पुट कर दें तो k अपने पास कितना होता है 1 upon 4 pi epsilon 0 इसके बाद d q पुट करेंगे d q क्या था lambda into d y और बच्चों d y क्या है r sec square theta r sec square theta d theta ठीक है तो ये अपने पास क्या गया d y into lambda यानि charge हो गया divided by z square और बच्चों z क्या था r sec theta था तो नीचे भी क्या आ जाएगा r square sec square theta क्योंकि square करना है आपको अब आप देख सकते हो sec square theta से sec square theta cancel हो जाएगा तो जो अपने पास d e की value आएगी वो कितनी आएगी lambda upon 4 pi epsilon naught 1 r से 1 r चला गया 1 r नीचे बचेगा और उपर अगर आप देखें तो d theta रह जाएगा ठीक है तो इतना term आपके पास बचेगा sec square theta cancel हो जाएगा तो बच्चों अपने पास d e आ चुका है यानि कि small element ने कितना field produce किया है lambda upon 4 pi epsilon naught d e d theta upon r और आप जानते हो कि इस d e के दो components है एक है d e cos theta और दूसरा है d e sin theta तो हम इंडी जोली दोनों calculate करेंगे तो चलिए सबसे पहले calculate करते है d e cos theta अगर d e cos theta को integrate करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा x direction में net electric field और इसी तरह से अगर आपको y direction में net field चाहिए तो यह हो जाएगे d e sin theta का integration और बचो limit अगर देखें तो आप जानते ही कि limit कहां से का होगे देखो theta equal to 0 करोगे तो आप इस end पर आ जाओगे और theta equal to alpha करोगे तो इस end पर आ जाओगे यानि कि limit जो लगेगी वो अपनी कहां से कहां तक लगेगी theta is equal to 0 2 theta is equal to alpha similarly यहाँ पर 0 to alpha अब यह दोनों आपको solve करने हैं solve करके देखेंगे क्या result आता है तो चलिए values में put करते हैं देखें d e की value सबसे पहले e x निकालना अपने को तो e x क्या हो जाएगा integration अब आप d e की value रख दो lambda upon 4 pi epsilon not r क्या लिखा हुआ है cos theta और यहाँ पर क्या है d theta और limit के अगर हम बात करें तो limit कहां से कहां तक है 0 to alpha ठीक है 0 to alpha तो यहाँ पर alpha लिख लेंगे 0 to alpha अब सबसे पहले इसे calculate करते हैं तो देखो जो lambda upon 4 pi epsilon not है यह तो constant है तो यह constant है तो यह तो integration के बाहर आ जाएगा तो यह हो जाएगा lambda upon 4 pi epsilon not r और बचो cos theta का integration क्या होगा cos theta का integration हो जाएगा sin theta और limit आप लगा दें यहाँ पर 0 to alpha ठीक है और इसको अगर हम further solve करते हैं तो यह अपने को मिल जाएगा upper limit minus lower limit होगा तो lambda upon 4 pi epsilon not r यह अपने पास आजाएगा sin alpha minus sin 0 कितना होगा 0 तो यह तो x direction में field आ गई result काफी important है तो x direction में field क्या आ रही है lambda upon 4 pi epsilon not r into sin alpha अब बचों इसी तरह y direction में हम calculate करते हैं y direction में calculate करने के लिए बताएगे e y कितना हो जाएगा e y निकालना है तो d e put कर दो यहाँ पर d e कितना है lambda upon 4 pi epsilon not r sin theta साथ में लिखा हुआ है d theta और आ जाएगा और limit आप लगाएगे 0 to alpha अब जो constant उसको बाहर कर लेंगे constant है अपना lambda upon 4 pi epsilon not r sin theta का integration होता है बचों minus cos theta तो minus यहाँ पर आ गया यह हो गया cos theta limit आप लगा दे 0 to alpha जब बचों इसको solve करोगे तो यह आएगा cos alpha minus cos 0 और minus sign अंदर अगर multiply कर दें तो यह बन जाएगा cos 0 minus cos alpha और cos 0 कितना होता है 1 minus यहाँ पर क्या आ जाएगा cos alpha तो यह आपको मिल जाएगा y direction में net electric field ठीक है y direction में net electric field आ गई इस तरह से और x direction में net electric field आ गई अब मैं यह दोनों formula एक बार लिख देता हूँ आप इसको अच्छे से देख लें समझ लें अपने पास था क्या कि यहाँ पर एक linear charge था और हमें इस linear charge के एक end के ठीक सामने field फाइंड करनी थी यहने our distance पर field फाइंड करनी थी तो बच्छों यहाँ पर हमने देखा कि जैसे positive charge है तो यहाँ पर दो component आएंगे electric field के एक component होगा जो इस rod के perpendicular होगा सामने वाला ठीक है rod के perpendicular होगा ठीक है यहने कि आप इसे बोल सकते है e perpendicular ठीक है और एक होगा rod के parallel वाला अब देखो positive charge है तो ripple करेगा मतलब away from positive charge तो एक component इस तरह से आएगा इसको आप e parallel बोल सकते है तो जो e perpendicular की value आ रही है वो कितनी आ रही है lambda upon 4 pi epsilon not r sin alpha ठीक है sin alpha मतलब जितना angle subtend कर रहा है और वहीं अगर हम दूसरा component देखें तो यह आपके पास आ रहा है e parallel e parallel कितना आ रहा है lambda upon 4 pi epsilon not r 1 minus cos alpha बचोंगे जो दो formula है यह बहुत important है अभी मैं अलग-अलग cases में इसको यूज करके आपको बताऊंगा इसका application बताऊंगा बट उससे पहले आप यह दोनों formula अच्छे से learn कर लें देख लें कि कौन से component में sin alpha रहा है और किस component में 1 minus cos alpha है अब अच्छोंगे इसका पहला application देखते है first application आपके यहां देख सकते हैं कि यह आपके पास एक linear charge है ठीक है और यह जो linear charge है इसमें यह कहां तक जा रहा है infinite तक जा रहा है एक direction में infinite तक जा रहा है और दूसरे end के ठीक सामने हमें electric field calculate करनी है बच्छों इसमें जो सबसे important factor है वो है alpha का कि यह जो wire है वो कितना angle subtend कर रहा है तो अगर आप देखें तो मैं इस point से क्या करूँगा इसके दूसरे end को join करूँगा लेकिन दूसरा end क्योंकि infinite तक जा रहा है तो मुझे भी इसी के parallel चलना पड़ेगा अगर मुझे भी इसको infinite तक क्योंकि अगर मैं किसी angle पर जाऊंगा तो यह कहीं न कहीं meet कर जाएगा यह जा रहा है infinite तक इसलिए मुझे भी इसके parallel चलना होगा ठीक है यानि कि यहाँ पर angle अगर आप देखें तो कितना बनेगा बच्चो 90 degree तो आप ध्यान रखें कभी भी 90 मतलब infinite तक जा रहा है तो angle कितना लेंगे 90 degree लेंगे तो alpha कितना हो गया 90 हो गया अब मैं दोनों components की बात करता हूँ सबसे पहले एक component था E perpendicular वो component जो rod के या line के perpendicular होता है तो line के perpendicular जो electric field है वो कितनी होगी अपने पास calculate कर लेते हैं पर्मूला यादी है अपने को E perpendicular कितना होता है lambda upon 4 pi epsilon not r और यहाँ पर क्या आता था sin alpha आता था sin alpha आता था और alpha कितना है 90 तो यह कितना हो जाएगा lambda upon 4 pi epsilon not r आप यहाँ पर sin 90 देखेंगे तो sin 90 कितना होता है 1 होता है इसलिए हो गया lambda upon 4 pi epsilon not r क्योंकि यह positive charge है तो E parallel इस तरह से होगा तो E parallel अगर मैं यहाँ पर लिखूँ तो it will be lambda upon 4 pi epsilon not r क्या होता था 1 minus cos alpha और cos alpha यहनि cos 90 और cos 90 कितना होता है बच्चों 0 तो यह भी कितना हो गया lambda by 4 pi epsilon not r आप बच्चों इसको ऐसे भी लिख सकते हो k lambda upon r भी लिख सकते हो ठीक है आप k के term में लिखो तो k lambda upon r भी हो जाएगा it means कि अगर आपके पास इस तरह से कह सकते हो कि अगर अपने पास यहाँ पर infinite length का charge हो ठीक है infinite length का charge हो positive charge हो या negative charge हो suppose positive charge है और एक end के ठीक सामने हमें field लिखनी है तो result जो आ रहा है वो यह आ रहा है कि इस direction में field कितनी है k lambda upon r और इस direction में भी field कितनी आ रही है k lambda upon r अब अब अच्छो मैं आपको एक बहुत खास बात बता रहो बहुत important point है अगर मैं आपसे को इन दोनों का resultant find करो तो k lambda upon r और k lambda upon r को resultant आएगा वो exact mid से जाएगा मतलब यहां से यह angle कितना होगा 45 degree और इधर भी कितना होगा 45 जबकि यह याद करो rod कितना angle subtend कर रही थी 90 degree और rod अगर 90 degree subtend कर रही तो net electric field अगर थोड़ा back extend करोगे तो यह half half से divide हो रहा है यानि कि जो net electric field है वो दोनों side half half angle बना रही है मतलब total angle के bisector से पास हो रही है net electric field तो that's a very very important concept अभी आगे कुछ और examples होगे जिसमें आप देखना कि जो net electric field है वो angle bisector के along होती है अच्छा बचो अगर यहाँ पर positive की जगे negative charge होता तो क्या होता ठीक है suppose यहाँ पर हम negative charge ले लेते यह complete charge कैसा होता negative charge distribute होता और फिर आपको find करना होता कि यहाँ पर field क्या होगी तो केवल direction में change आएगा देखो negative है तो direction ऐसे हो जाएगी towards negative charge होगी तो एक तो यह component आएगा ठीक है क्या होगा k lambda upon r और दूसरा parallel जो component होगा वो इस तरह से होगा यह भी कितना होगा k lambda upon r और अगर आप दोनों में net electric field लिखना चाहें तो net electric field का magnitude कितना होगा k lambda upon r into root 2 ठीक है बच्चों तो काफी important result था और यह 90 वाला case भी आपको याद रखना है इसके बाद हम लोग एक full length लेते हैं infinite length और उसकी वज़े से देखते है electric field क्या होगी यहाँ पर अपने पास एक infinite length का linear charge है और इसकी वज़े से हमें इस point p पर electric field find करनी है देखे इसको हम यहाँ पर two halves में divide कर सकते हैं किस तरह से देखे एक तो यह upper infinite हो गया या semi infinite आप बोल सकते हैं इसको ठीक है इस तरह से ठीक है एक तो यह हो गया इस पर positive charge है इस तरह से और यहाँ पर हमें field find करनी है ठीक है यह point p हो गया और हम यहाँ पर क्या करते हैं plus जो lower half है उसको अलक्स से draw कर लेते हैं मतलब इसके नीचे का तो यह हो जाएगा यहाँ पर lower half और इस पर भी क्या था positive charge था इस तरह से और इसकी वज़े से भी हमें कहां find करनी है p पर मतलब हमने क्या किया कि जो infinite length आपको total दी गए इसको 2 half में divide कर दिया अब हमें semi infinite की वज़े से पताएं कि field कैसे find करते हैं चलिए बताइए बच्चों यहाँ पर क्या होगा जो semi infinite है इसकी वज़े से इस direction में field कितनी आ जाएगी तो आप कहेंगे sir k lambda upon r और एक field इस direction में होगी parallel वो कितनी होगी वो भी होगी k lambda upon r तो दो field तो यह होगी similarly अगर हम यहाँ पर लिखें तो इस positive charge के जिस एक तो इस direction में होगा k lambda upon r और एक इस direction में होगा parallel वाला k lambda upon r अब अगर यह four electric field vectors का vector sum किया जाए तो आप देख सकते हैं k lambda upon r k lambda upon r मतलब इस direction में तो आपको दो मिल गए k lambda upon r तो यह होगया 2 k lambda divided by r और अगर हम यहाँ पर parallel वाले components देखें तो एक है k lambda upon r upper direction में और एक है downward direction में k lambda upon r तो यह तो देखो direct cancel हो जाएगा और net electric field अपने पास कितनी आ जाएगी 2 k lambda divided by r ठीक है बच्चो 2 k lambda upon r और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो lambda upon 2 pi epsilon not r मतलब अगर आप k की value रख दो तो lambda by 2 pi epsilon not r तो यह भी काफी important result है यह भी आपको याद रखना है 2 k lambda upon r अगर full infinite है तो 2 k lambda upon r की net electric field होगी अगर हम यहाँ पर देखें तो net electric field की जो direction आ रही है वो इस तरह से आ रही है ठीक है यह net electric field की direction है अब अगर आप देखो तो दोनों side इसने angle कितना बनाया था तो इस side भी 90 बनाया होगा और इधर भी 90 degree बनाया होगा यहनि total angle कितना होगा 180 और अगर आप देखें तो जो electric field है वो फिर से angle bisector के long है यहनि total angle जो 180 उसको half से जा रही है तो angle bisector के long है यहाँ पर भी तो यह भी आपको ध्यान रखना है कि जो electric field है वो angle bisector के long आ रही है next case में अगर हम देखें तो यहाँ पर अपने पास एक linear charge है लेकिन यह linear charge ना तो infinite length का है ना ही semi infinite length का है यहाँ पर अगर आप देखें तो 30 और 60 angle आपको given है और अब हमें calculate करना है कि net electric field क्या होगी बच्चों जैसा मैंने आपको बताया है कि हम एक end के ठीक सामने electric field find कर सकते हैं तो चलिए इसको भी उसी pattern में break करते हैं किस तरह से आप इसे ऐसे segment यह हो गया जिसकी वज़े से इसके एक end के ठीक सामने हम field find करेंगे और यहाँ पर अगर आप देखें तो charge इस तरह से upper segment में ठीक है यह charge है और यह कितना angle यहाँ पर subtend कर रहा है यह angle subtend कर रहा है 30 degree और इसी तरह से अगर हम यहाँ पर lower segment की बात करें तो lower segment यहाँ पर इस तरह से है यह है lower segment और यह इस point पर कितना angle subtend कर रहा है यह इस point पर angle subtend कर रहा है 60 degree ठीक है यह हो गया 60 degree और इस पर भी positive charge है इस तरह से यहाँ पर positive charge अब बच्चों हम क्या करेंगे दोनों की वज़े से पहले feed लिखेंगे तो सबसे पहले यह बताओ यहाँ 30 angle subtend कर रहा है तो एक component तो इस direction में आ जाएगा ठीक है वो कौन सा component होता है perpendicular component ठीक है और perpendicular component की जो value होगी वो क्या होगी वो होगी के lambda divided by r और bracket में क्या था sine 30 है और बच्चों sine 30 कितना होता है 1 by 2 होता है ठीक है तो इस तरह से लिख लिए और एक component होगा parallel जो parallel component होगा वो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा k lambda upon r और साथ में क्या था 1 minus cos 30 और बच्चों 1 minus cos 30 मतलब 1 minus root 3 by 2 आ जाएगा ठीक है तो एक ये वाला component हो गया similarly अब हम यहाँ पर इसकी वज़े से लिखते हैं तो एक तो सामने वाला component हो गया perpendicular component तो ये कितना होगा k lambda upon r और यहाँ पर क्या हैगा sine 60 sine 60 मतलब root 3 by 2 और second component इस direction में होगा वो बच्चों कितना हो जाएगा k lambda upon r 1 minus cos 60 और 1 minus cos 60 मतलब 1 by 2 तो ये उतना ही हो जाएगा k lambda upon r 1 by 2 ठीक है तो ये आपने 4 electric field vectors लिख लिए अब आपको क्या करना है इसका resultant find करना है तो बच्चों अगर हम इसका resultant calculate करें तो अपने पास देखो यहाँ पर k lambda upon r 1 by 2 और यहाँ पर k lambda upon r root 3 by 2 मतलब की net field अगर इस direction में देखें तो कितनी आ रही है k lambda upon r root 3 plus 1 divided by 2 ठीक है ये तो आ गई perpendicular field और बच्चों कर parallel में बात करें तो यहाँ पर आप देखो ये है 1 minus root 3 by 2 और ये है 1 minus 1 by 2 तो मतलब net field अगर आप देखो तो किस direction में आनी चाहिए net field आपको इस direction में मिलनी चाहिए ठीक है तो इस direction में net field कितनी आ जाएगी k lambda upon r आप क्या करोगे इस direction की field में से ये वाली subtract कर दो तो अपने पास देखो क्या आ जाएगा 1 by 2 minus ये वाला तो ये हो जाएगा 1 plus root 3 by 2 तो बच्चों आप इसको लिख सकते हो k lambda upon r bracket में क्या जाएगा ये कितना हो जाएगा minus 1 by 2 मतलब root 3 minus 1 by 2 it means field के यापर 2 component आ रहे है ठीक है 2 component आ रहे है एक तो है root 3 plus 1 by 2 ठीक है और एक है root 3 minus 1 by 2 तो आप चाहो तो electric field को vector form में भी लिख सकते हो इस तरह से k lambda upon r 2r लिख लो जो जो और bracket में कितना लिखोगे root 3 plus 1 ये तो हो जाएगा i cap के साथ और root 3 minus 1 ये आ जाएगा j cap के साथ तो इस तरीके से आप net electric field vector भी लिख सकते हो तो ये काफ़ी important technique थी और इस technique का use करके आप parallel component perpendicular component electric field के लिख सकते हैं आज जो हम लोगों ने ये electric field का concept पढ़ा है linear charge की वज़े से इसका मैं बहुत बहुत अच्छा application आपको बता रहा हूँ numerical है बहुत अच्छा numerical है देखिए इसमें आपको क्या given है कि यहाँ पर एक semi infinite length का एक wire है आप इसको infinite length भी बोल सकते हो बट center से क्या हो लेक साइड है तो यहाँ पर एक infinite length का एक line charge है और इसके एक end पर एक ring रखी हुई इस तरह से और इस ring पर total charge कितना है capital Q है और आपको calculate करना है कि force on ring कितना होगा ठीक है ring पर कितना force होगा यानि कि line charge ring पर कितना force exert करेगा तो बच्चों सबसे पहले इसकी electric field हमें पता है किस तरह से होती है तो वो मैं आपको explain करता हूँ यहाँ पर देखिए इसकी जो electric field होगी suppose यह आपने line charge draw कर लिया ठीक है इस तरह से और इस पर कैसा charge है positive charge है यह हमने positive यहाँ पर draw कर लिया यह complete positive charge और हमें क्या find करना है इस line charge की वज़े से इस ring पर कितना force होगा तो सबसे पहले आप एक काम करो जहां ring रखी हुई है न उन सभी points पर electric field देखो कैसी होनी चाहिए तो मैंने यहाँ पर ring की location पर electric field देखने के लिए मैंने एक ring shape draw कर लिया अब मैं क्यों electric field देख रहा हूँ जैसे देखो यह positive charge है बताओ इस point पर क्या होगा एक तो perpendicular component आएगा वो कितना होगा k lambda upon r और एक parallel component आएगा वो भी कितना होगा k lambda upon r similarly यहाँ पर देखें तो एक perpendicular component होगा k lambda upon r और एक parallel component होगा k lambda upon r और बच्चों हर point पर अगर आप देखो तो एक component आपको मिलेगा जैसे मालो यहाँ पर मैं check करूँ तो एक तो मुझे मिल जाएगा rod के perpendicular k lambda upon r और एक मुझे मिलेगा rod के parallel वो भी कितना होगा k lambda upon r अब आप ऐसा समझो कि जो rod के perpendicular है ठीक है मतलब अगर आप यहाँ से इसको देखते हो यहाँ से अगर आप इसको view करो ठीक है तो यह आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा कि यह ring रखी हुई है ठीक है यह ring रखी हुई है और जो यह perpendicular electric field है वो इस तरह से है k lambda upon r जो perpendicular electric field है वो इस तरह से है हर point पर एक अलग direction है ठीक है इस तरह से तो यह electric field ऐसे है और हर electric field का magnitude कितना है k lambda upon r यह सभी electric field क्या है k lambda upon r तो बच्चों अगर हम यहां देखें तो net force अगर देखा जाए इस element पर force इस direction में होगा इस element पर force इस direction में होगा तो हर charge पर force कैसा है random direction में है तो इसका जो net आएगा वो तो 0 आजाएगा मतलब अगर मैं इसका resultant find करूँ तो यह कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा और वहीं अगर आप दूसरा component देखते हैं उसको मैं अलग से आपको दिखा रहा हूँ जैसे इस तरह से ring रखी हुई अपनी और मैं दूसरे component की बात करता हूँ जो सभी component A की direction में है जैसे यहां पर देखो तो हर एक component k lambda upon r और कैसा है parallel to line charge इस तरह से तो यह सभी एकी direction में force exert कर रहे है तो जो net force यहां पर आएगा net force वो बच्चों कितना आजाएगा electric field into charge charge into electric field electric field क्या होती है unit charge पर force कितना होता है electric field तो charge से multiply कर दिया force आगया तो यह जो force आएगा वो क्या हैगा बताओ electric field कितनी है k lambda upon r और charge कितना है ring पर q तो net force कितना आगया k lambda upon r into q that's a very very important result और यह concept भी काफ़ी important है और बच्चों जितना यह ring पर force exert हो रहा है ring भी उतना ही force इस line charge पर exert करेगी यानि कि k lambda upon r into q बच्चों एक और important question देखते हैं जो कि यहाँ पर line charge की electric field का एक बहुत अच्छा application है यहाँ पर आपको एक infinite length का line charge given है जिस पर charge जंस्टी कितनी है lambda कुल आमपर meter और यहाँ पर आपको एक particle दिया गया है जिस पर charge है minus q और यह particle circular path पर revolve कर रहा है जिसकी radius क्या है capital R तो आपको calculate करना है कि यह particle जिस speed से revolve कर रहा है उस speed की value क्या होगी बच्चों हमें यह पता है कि अगर किसी particle को circular path पर revolve कराना है सपोज यह charge particle circular path पर revolve कर रहा है तो किसी भी particle को circular path पर revolve कराना है motion कराना है तो उसका एक acceleration होता है towards center ठीक है और towards center जो acceleration होता है वो क्या होता है v square divided by r अब आप ये सोचो इस acceleration के लिए क्या चाहिए हमें force चाहिए ठीक है force चाहिए और वो force कहां से मिलेगा वो force मिलेगा हमें electrostatic force वो force क्या होगा electrostatic force होगा ठीक है यनि कि यहाँ पर जब charge particle circle पर revolve कर रहा है तो circle पर गुमने के लिए उसको एक acceleration चाहिए v square by r acceleration के लिए force चाहिए और force कहां से मिलेगा electrostatic force है तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं force is equal to mass into acceleration अब जो mass m है acceleration कितना है v square by r अब बताती है force क्या होगा तो हमें पता है force क्या होगा charge कितना है q ठीक है charges पर कितना है वैसे तो minus q है तो minus q क्या करेगा वो मैं आपको बताता हूँ देखो यहाँ पर अगर मैं charge देखूँ rod पर तो rod पर कैसा charge है positive charge है और because of this positive charge जो electric field होगी वो कैसी होगी away from positive charge यह electric field होगी लेकिन अगर मैं यहाँ पर कोई minus q charge रखता हूँ तो negative charge पर जो force होगा वो opposite direction में होगा electric field है electric field हमें क्या बताती है positive charge पर force की direction तो अगर charge negative होगा तो उस पर जो force होगा वो electric field के opposite direction में होगा यानि force किदार होगा towards center होगा ठीक है तो हम यहाँ पर force का magnitude simply लिखेंगे तो force का magnitude क्या होगा charge into electric field अब बच्चों यह बताओ line charge कितनी electric field पर यूज़ करता है line charge जो electric field पर यूज़ करता होता lambda by 2 pi epsilon not r यह भी हम लोग ने पढ़ा था और यह किसके equal हो जाएगा mv square by r ठीक है यहाँ पर आप capital R यूज़ करें तो अब यह जो होगा वो capital R cancel होगी आपने पास और यहाँ पर आपके पास आ रहा है v square is equal to q ठीक है charge q into lambda divided by 2 pi epsilon not m ठीक है और यहाँ से अगर आप speed calculate करते हैं तो यह आपको मिल जाएगी square root of q lambda divided by 2 pi epsilon not m बच्चों आप यह भी देख सकते हों कि जो speed है वो R से independent है it's a very very important result कि speed यहाँ पर R के power 0 के proportional है मतलब R से independent है तो बच्चों आपने देखा इस lecture के अंदर कि हमने यहाँ पर बात की कि अगर आपके पास कोई line charge है तो उसकी वज़े से क्या electric field होगी axis पर क्या electric field होगी perpendicular क्या electric field होगी फिर हम perpendicular में भी दो component थे perpendicular to line एक था parallel to line और फिर उसके कुछ applications देखें I hope कि आपको यह वीडियो काफी पसंद आया होगा तो अगर guys आपको यह वीडियो पसंद आया है तो please do like और अगर आपको इसमें से related कोई query है कोई doubt है तो आप comment box में लिख सकते हैं Thank you